Sale purchase of NPAs. तो हमें एनपीए की सेल और परचेज करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो पहले हम सेल ऑफ एनपीए को देख लेते हैं। तो हम सिर्फ उन्हीं एनपीए को, हम यानी बैंक, बैंक सिर्फ उन्हीं एनपीए को बेच सकता है जो कि कम से कम दो साल के लिए हमारी बुक्स में यानी बैंक की बुक में एनपीए रहे हों। और एनपीए को सिर्फ कैश बेसिस पर ही बेचा जाएगा। एनपीए को ख़रीदा या बेचा जाएगा विदाउट रिकॉर्ड्स ओनली बेसिस पे, मतलब कि विदाउट रिकॉर्ड्स मतलब कि अगर बाद में कम रिकवरी हुई या रिकवरी नहीं हो पाई किसी भी तरीके से तो बैंक की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। तो और बेचने एनपीए बेचने के बाद बैंक की कोई लीगल, ऑपरेशनल या किसी तरीके का बैंक का कोई रिस्क नहीं होगा। <clears throat> बैंक को आप किसी तरीके से जिम्मेदारी नहीं, जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते हो। एनपीए बेचने के बाद एनपीए को बुक से रिमूव कर दिया जाएगा। अगर बेचने पर शॉर्टफॉल होता है तो उसे प्रॉफिट एंड लॉस में चार्ज किया जाएगा, लेकिन अगर हायर वैल्यू पर बिकता है यानी नेट बुक वैल्यू से हायर वैल्यू पर अगर एनपीए बिक जाता है तो प्रॉफिट रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा, बल्कि जो एक्सेस अमाउंट रिसीव हुआ है उसे एज अ प्रोविज़न यूज़ किया जाएगा। फ्यूचर में किसी अदर एनपीए की सेल पे अगर कोई लॉस होता है तो उसको सेट ऑफ करने के लिए। अब हम देखते हैं Purchase of NPA के केस में क्या ध्यान रखना चाहिए कि एनपीए आपने वो वाले एनपीए परचेज नहीं करनी चाहिए जो कि एनपीए आपने ओरिजिनली सोल्ड किया था। फिर एनपीए परचेज करने के बाद सबसे पहले आप उसकी क्लासिफिकेशन करोगे क्या यह सब स्टैंडर्ड है या सब या ये स्टैंडर्ड है या फिर डाउटफुल है या लॉस असेट्स है, उसके हिसाब से उसकी प्रोविजनिंग करोगे क्लासिफिकेशन के बाद। फिर जब आप एनपीए को रिकवर करोगे तो सबसे पहले उसकी एक्विजिशन कॉस्ट जो है उसको कवर करोगे, उसके बाद अगर कोई एक्सेस अमाउंट मिला एक्विजिशन कॉस्ट के बाद तभी आप उसको प्रॉफिट रिकॉग्नाइज करोगे। और जो एनपीए है उसको आप hundred percent risk weighted assets की तरह ट्रीट करोगे।